Future Group के स्टॉक में पैसा नीचे ही नीचे जाता रहा है। एनसीएलएटी डेट्स और क्या होंगे रिजल्ट, इस वीडियो में बात करेंगे। क्या होगा नेक्स्ट एक्शन एनसीएलएटी की तरफ से, बाय करें कि सेल करें, जो हम कर रहे हैं वो भी बताएंगे इस वीडियो में। यहां पर दोनों ग्रुप के बीच में मुकेश अंबानी जी और जेफ बेजोस जी के बीच में जो युद्ध चल रहा है अब वो अंतिम चरण में आ चुका है। चलिए चलकर विश्लेषण करते हैं। सबसे पहले अगर बात करें तो देखिए, एशिया के रिचेस्ट मैन अगर एक फोन घुमा दें तो बैंक्स भी कहते हैं हमें किसी गारंटी की जरूरत नहीं है, आपका फोन आ गया बहुत है। यही हुआ है यहां पर। बैंक्स इसको लेके जाना चाह रहे थे आर्क में। Just one phone call and banks have agreed for NCLAT, at least majority of the banks यहां पर कि NCLAT का डिसीजन आने तक वेट करेंगे। और timeline is very close now, तो उनको भी समझ में आता है अगर उन्होंने NCLT process invoke किया तो उन्हें कुछ नहीं मिलेगा, हेयर कट पे हेयर कट मिलता जाएगा। यहां पर asset selling to ARK also has been stopped in particular by IndusInd Bank, जैसे पिछले वीडियो में रिपोर्ट किया गया था। तो ये अच्छी खबर मानी जाएगी, Future Group के एसेट्स एटलीस्ट अब डिटोरिएट ज्यादा नहीं होंगे। हमारा व्यू डील के रेफरेंस में as it is we are bullish from the deal perspective, और ये लास्ट लेग जैसे ही कंप्लीट होगी तो किशोर बियानी जी का ग्रुप Reliance ग्रुप के साथ मर्ज हो जाएगा। Future Retail की डील बहुत जल्द Reliance के साथ होने की उम्मीद है। अब बात करेंगे एनसीएलटी में क्या-क्या पोजीशन हो सकती है। तो Amazon का अगर रुख देखा जाए, Amazon ने स्ट्रेट अवे अपना गेम जो खेला है वो डिले टेक्निक के लिए खेला हुआ है। डिले टेक्निक में यहां पर आपको ध्यान रखना है कि Amazon का इंटेंशन था जितना देर से इस डील को होने दे उतना अच्छा है, और ये उन्होंने ऑलमोस्ट डेढ़ साल से ज्यादा 20 महीने तक डिले कर चुका है। अब दोनों ने एग्री कर दिया है, एनसीएलएटी का डिसीजन के लिए वेट करेंगे, और एनसीएलएटी के जजेस ने यहां पर दोनों खेमों से समरी की बात की है और साथ-साथ में CCI से भी पूछा है कि जो तुम्हारे साथ टाइमलाइन का इवेंट है उसमें आरबीआई और सेबी का अप्रूवल का जो स्पेसिफिक एविडेंस है उसको समरी में बना के रखिए, क्योंकि वहां पर Amazon ने क्लियरली कहा था कि इस डील के लिए ना ही सेबी का जरूरत है अप्रूवल और ना ही आरबीआई का और ना गवर्नमेंट अथॉरिटी का अप्रूवल है। तो उन्होंने खुद से इस फैक्ट को हाइड किया है, जिसकी वजह से अब यह डील कैंसिल होने जाएगी। Court will have a final say. यहां पर जो फाइनल सेशन होगा वो उम्मीद लगाई जाएगी कि अप्रैल 23 तक फाइनल हो जाएगा। 23 को हमारी डेट है वोटिंग क्लोज होने की, और उसके बाद एनसीएलटी भी अपना फाइनल डिसीजन देने की शुरुआत करेगा। Amazon और फ्यूचर कूपन की डील उम्मीद लगाई जाएगी कि यहां पर जो इनिशियल रुझान आ रहे हैं through the close person into this matter, the name must not be shared, उन्होंने कहा है कि यहां पर Amazon और फ्यूचर कूपन की डील कैंसिल की जाएगी, CCI का डिसीजन अपहोल्ड किया जाएगा। एनसीएलटी जजेस ने कहा है कोई बल्कि डॉक्यूमेंट नहीं सबमिट किया जाएगा, अगर हो सके तो सिर्फ एक पेज की समरी बना के भेजिए और टू द पॉइंट होनी चाहिए समरी। टाइमलाइन भी आप बताएंगे तो अच्छा रहेगा इसके साथ में कि आपने कब क्या किया और कैसे किया, इंक्लूडिंग अगर फ्यूचर कूपन और Amazon की डील रिन्यू करना है तो साथ-साथ में CCI से पूछा गया है कि क्या-क्या चाहिए उनको। तो पहला स्टेप सेबी का अप्रूवल, दूसरा स्टेप आरबीआई का अप्रूवल और तीसरा गवर्नमेंट का अप्रूवल चाहिए। ये सारी चीजें तैयार की जा रही हैं by CCI from the ask perspective. अगर फ्यूचर कूपन डील कैंसिल की जाती है तो penalty to be paid within 30 day timeline और साथ ही साथ में शेयर्स भी सरेंडर करने पड़ेंगे Future Group को या फिर रिस्पेक्टिव बायर जो भी अवेलेबल है जिस भाव में वो शेयर मिल रहे हैं, क्योंकि वो अब शेयर को होल्ड नहीं कर सकते हैं। हमारी रिकमेंडेशन को होल्ड करके रखने की है। आज का अगर भाव देखा जाए तो Future Retail 1% ऊपर, बाकी सारे शेयर ऑलमोस्ट 1% अप या डाउन की रेंज में कारोबार कर रहे हैं। यही एक समझिए, जब तक डिसीजन नहीं आता है तब तक यही एक दुविधा रहेगी इन स्टॉक्स में कि अब ये ज्यादा मोमेंटम नहीं दिखाएंगे, नीचे जाने का भी ज्यादा स्ट्रेंथ नहीं है और ना ही अभी ऊपर जा सकते हैं। तो एक्सपेक्टेशन ना अपर सर्किट की रखिए ना लोअर सर्किट रखिए, जब तक वोटिंग रिजल्ट ना आ जाए और एनसीएलटी का डिसीजन ना आ जाए। एनसीएलटी क्लूज की हमने बात कर दी है। अगर हमारी ट्रेड्स को कॉपी करना है तो हमारा 299 का एडवांस पैकेज ले सकते हैं। Please consult your financial advisor. जय हिंद, जय भारत, बाय गाइस।